The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा और आप देख रहे हैं the live TV. Gaza city में नरसंहार करने वाले इजरायलियों का इस वक्त डर से हालत खराब है। इजरायली सेना अपने टैंकों के भीतर खुद को डर से लॉक कर रखी है और वो युद्ध लड़ने के लिए गजा सिटी में घुसी तो है, लेकिन इतनी हिम्मत हो नहीं रही कि वो हमास के लड़ाकों से सीधा मुकाबला कर सके। वो इंतजार में रहते हैं कि कब हमास के लड़ाके युद्ध छेड़ेंगे, फिर लड़ाई शुरू की जाएगी, क्योंकि इन्हें अंदाजा ही नहीं है कि वो मौत के जाल में खुद को फंसा रखे हैं और इससे बचने के लिए ही इन लोगों ने खुद को लॉक कर रखा है टैंकों में, बख्तर बंद में, सिर्फ इसलिए कि कहीं हमास के लड़ाके उन्हें ढेर ना कर दे, जबकि कई इजरायली सैनिक ढेर हो रहे हैं। ये वही इजरायली सैनिक हैं जो हवाई हमले करके या फिर चोरी छिपे नापाक हरकतों से निर्दोषों को मारते आ रहे हैं गजा सिटी में, लेकिन इनकी लड़ाई अगर हमास के लड़ाकों से है तो उनका ये बाल भी बांका नहीं कर पा रहे हैं। इस संबंध में लगातार इस मामले में अपडेट दे रहे एक हिस्टोरियन ऑथर हैं मिश्रा अमरेश, इन्होंने ट्वीट किया है और ये लगातार अपडेट देते हैं कि गजा सिटी में क्या चल रहा है और इजरायली सेना की करतूत क्या है। जो अभी लेटेस्ट रिपोर्ट है, जरा अपने स्क्रीन पर देखिए, ट्वीट है मिश्रा अमरेश का। गजा के अंदर इजरायली सैनिक कितने खौफजदा हैं कि अपने टैंक और वाहनों से बाहर कदम नहीं रख रहे। गाजा के भीतर एक इंच भी कब्जा कर IDF ने कोई पोजीशन बनाई ही नहीं। पैलेस्टीनियन रेसिस्टेंस तय करता है उसे कहां और कब लड़ना है, यानी कि चक्रव्यूह फिलिस्तीनियन रेसिस्टेंस का है, हमास के लड़ाकों का है। वो तय करते हैं कि कितने बड़े जाल में इजरायली सैनिकों को फंसाना है और फिर उन्हें ढेर करना है। क्योंकि ग्राउंड ऑपरेशन की जिद पाले नेतन्याहू ने अपने लाखों सैनिकों को मौत के मुंह में तो ढकेल दिया है। कई सैनिक तो बाहर ही अभी संघर्ष कर रहे हैं। गजा सिटी में घुसने का सपना तो उनका दूर ही है। जो कुछ घुस गए हैं वो अब समझ चुके हैं कि उनसे बहुत बड़ी गलती हो गई। निर्दोषों को मारना, निहत्थों को मारना इन इजरायली सैनिकों को तो आता है, लेकिन हमास के ट्रेंड लड़ाकों के सामने इनकी घिग्घी बंध जाती है। डर से ये बख्तर बंद में छिप जाते हैं और कहा जाता है, मीडिया खबरें फैलाती है कि इजरायली सेना ने गजा सिटी में कब्जा कर लिया है, भीतर घुसकर हमास के लड़ाकों को ढेर कर रही है। लेकिन सच्चाई यह नहीं है। सच्चाई यह है कि हमास के लड़ाके तय करते हैं कि इजरायली सैनिकों के साथ कब, कैसे और कहां लड़ना है। ये लोग तो सिर्फ अपने टैंकों में छिपकर अपने को खुद खुद को मौत से बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन उन्हें पता है कि हमास के लड़ाके इन्हें छोड़ने वाले नहीं हैं। वो सब भी इसलिए हमला कर रहे हैं क्योंकि फिलिस्तीन पर कब्जा करने का सपना नेतन्याहू ने पाला है और इनके सैनिकों ने मासूमों को, निहत्थों को मारने का जो प्रण ले रखा है, जिसकी चर्चा दुनिया भर में हो रही है, दुनिया थूक रही है इनके इस शर्मनाक हरकतों पर। हमास के लड़ाके उन्हीं को मुंह तोड़ जवाब दे रहे हैं जो निर्दोषों की हत्या करने पर तुले हैं। इस संबंध में कई और फुटेज विजुअल्स हैं जो वहां के वास्तविक स्थिति को दर्शा रही हैं। एक ट्वीट अभी और देखिए, ये भी मिश्रा अमरेश ने शेयर किया है। इसमें एक विजुअल है और इस विजुअल में बताया जा रहा है कि इस्लामिक सोसाइटी का यह ऑर्फन होम है और यहां पर से सामान चुराकर भाग रहे लोग इजरायली हैं। इजरायली सैनिक की ये टुच्चा हरकत कही गई है। इस वीडियो में आप देखिए, चोरी छिपे आराम से ये लोग सामान लोड करके भाग रहे हैं। और इस वीडियो को शेयर करते हुए मिश्रा अमरेश ने लिखा भी है, अब देखो इजरायली टुच्चे वेस्ट बैंक हेब्रोन में इस्लामिक सोसाइटी के अनाथालय से माल चुराते पकड़े गए हैं। ये हरकत इन लोगों की है। ये करेंगे क्या है? इनके, इनका एक ही मकसद होता है बस कि कैसे वहां फिलिस्तीन में नरसंहार किया जाए। सामने सामने की लड़ाई लड़ नहीं सकते तो वो बेकसूरों पर जुल्म करते हैं। और बताइए कि इतनी इंसानियत इनकी कहाँ मर गई है कि ये सब जो है अनाथालय से सामान तक चुरा रहे हैं। अपडेट और भी है, ये लोग टैंक लेकर गए हुए थे ग्राउंड ऑपरेशन करने के लिए। कई टैंक तो इनके तबाह हो गए, लेकिन गजा सिटी में इनके दो तीन सौ टैंक घुसे थे, उसकी संख्या भी लगातार घटती जा रही है। इस संबंध में भी एक अपडेट है, जरा देखिए अब अपने स्क्रीन पर क्या रिपोर्ट हमें मिल रही है। ये बताया गया है मिश्रा अमरेश के द्वारा ही, ये ए अल जजीरा वर्ल्ड की रिपोर्ट है। अल जजीरा वर्ल्ड ने जो रिपोर्ट दिया है उसके मुताबिक अल जजीरा वर्ल्ड ने सैटेलाइट इमेजरी के गहन विश्लेषण से पता लगाया है कि 3 नवंबर से 8 नवंबर 2023 के बीच उत्तर पश्चिमी गाजा में IDF टैंकों की संख्या तीन सौ तिरासी से घटकर दो सौ पचानवे हो गई है। मतलब गाजा पट्टी से 88 टैंक गायब हो गए। इजराइल ने यह नहीं कहा कि उन्हें वापस ले लिया है, साफ है ये वाहन फिलिस्तीनियन रेसिस्टेंस ने नष्ट कर दिए, यानी कि हमास के लड़ाकों ने उनके उन टैंकों को भी नष्ट किया है जिसमें ये खुद को छुपाकर अपनी सुरक्षा कर रहे होते हैं या बख्तरबंद में खुद को छुपाकर महफूज रखने की कोशिश करते हैं। लेकिन इनकी घिग्घी अब बंधती जा रही है क्योंकि हमास के लड़ाकों ने इनका ऐसा हिसाब कर दिया है कि गजा सिटी में घुसना ये अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी भूल मानकर बैठे हैं, क्योंकि इनके पास अब भागने का भी विकल्प नहीं है, लड़ना भी होगा और लड़ेंगे तो शायद मरना भी होगा। यही स्थिति है, तभी तो इनके टैंक भी नष्ट हुए हैं। एक एक टैंक बताया जाता है कि तीन तीन मिलियन यूएस डॉलर का होता है और ऐसे में इतने सारे टैंक इनके गायब हुए हैं। वो एक सौ तिरासी मिलियन डॉलर की बात तो तब ही की गई थी जब इनके इकसठ टैंक गायब हुए थे, वो तो नष्ट हो गए। और जो अभी संख्या ये घटकर अठासी बताई जा रही है कि अठासी टैंक नष्ट किए गए हैं, ये टैंक की कीमत कितनी होगी? क्या इजराइल के पास इस वक्त इतनी आर्थिक स्थिति सुदृढ़ है कि इतने बड़े नुकसान की भरपाई वो तुरंत कर पाए? बिल्कुल नहीं है। इस वजह से ये एकदम से छटपटाहट में है। एक अपडेट और दिखाते हैं आपको। इस अपडेट में बताया गया है कि कैसे फिलिस्तीन में हमास के लड़ाकों ने गजा में खास करके इजरायली सैनिकों के होश उड़ा दिए हैं, जंग शुरू कर दी है। मिश्रा अमरेश ने एक ब्रेकिंग खबर दी है अभी अभी। वेस्ट बैंक के अरिहा जेरिचो इलाके में फिलिस्तीनियन रेसिस्टेंस और IDF यानी इजरायली डिफेंस फोर्स के बीच बाकायदा जंग शुरू हो चुकी है। उधर इजराइल सरकार ने स्वीकारा कि गजा में उसकी सेना का एक अफसर और एक सैनिक मारे गए, एक अन्य सैनिक गंभीर रूप से घायल हुए। जब से ग्राउंड ऑपरेशन शुरू हुआ है तब से इजरायली सैनिकों के मरने की खबरें अब खूब सामने आने लगी है। ये लोग ग्राउंड ऑपरेशन करने के नाम पर हमास के बनाए चक्रव्यूह में फंस गए। 500 किलोमीटर का जाल है हमास का, और उस जद में जो भी इजरायली सैनिक आता है उसे मुंह की खानी पड़ती है। या तो जान बचाकर भागने की कोशिश करते हैं या वो वहीं ढेर हो जाते हैं। जो इस वक्त रिपोर्ट आई है कि इन लोगों के बीच अब जंग शुरू हो गई है। हिंदुस्तान ने भी एक रिपोर्ट इस संबंध में दी है। बताया जा रहा है कि हमास ने दावा किया है इजराइल के 160 ठिकाने हमास के लड़ाकों ने ध्वस्त कर दिए हैं। हमास के सबसे मजबूत लड़ाके अल-कसाम ब्रिगेड ही हैं और ये लोग इजराइल में भी अब कार्रवाई कर रहे हैं। खास करके उनके सैन्य ठिकानों को उड़ाते हैं जहां पर ये लोग टुकड़ी में जमे होते हैं। अब यह खबर आई कि हमास का दावा, इजराइल के 160 ठिकाने ध्वस्त, बंधकों की रिहाई के लिए भी चर्चा शुरू कर दी गई है। यहाँ लिखा गया है कि हमास द्वारा 7 अक्टूबर को गाजा की सीमा से लगे दक्षिणी इजरायली समुदायों और सैन्य ठिकानों पर किए गए हमलों में अब तक मरने वालों इजरायलियों की संख्या 1400 से घटाकर 1200 कर दी गई है। लेकिन अब ये आंकड़े भले ही हेर फेर करते रहे, जिस तरीके से 160 ठिकाने ध्वस्त किए गए हैं, कहीं ना कहीं इजरायलियों को मुंहतोड़ जवाब है कि अब आप संभल जाओ, युद्ध विराम कर दो, फिलिस्तीनियों को हक दो, गजा वालों को जीने दो। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The Live TV, सच सबसे आगे।